नमस्कार आप देख रहे हैं तेजस 24 नियूज और मैं हूँ आपके साथ जोती कनोजिया आईए रूख करते हैं खबर क्योंज सोंबार सुबा को मौसम का मिजाज अचानक बदल गया इसके बाद धूल भरी आँधी चली और कई इटावा जिले में बिजली कड़कने के साथ हलकी बारिश भी हुई जिसके चलती इटावा जिले में एक यूवक आकाश बिजली की चपेट में आ गया मौके पर ही उसकी मौत हो गई मौत के परिवार में कोहराम मचा है बताया जारा है कि आँधी बारिश शुरू होते ही यूवक घर से आम बीनने निकला था तबी उसके उपर आकाश बिजली गिर पड़ी और उसकी दर्धनाख मौत हो गई आसोबा देखते ही देखते आसमान में काली बादल चाह गए और कुछी देर में तेज आधी और गरत की साथ बारिश शुरू हो गई इसी क्रम में हुए ग्राम कच्छपूरा बचारोई निवासी एक यूवक की मौत हो गई पताया जारा कि संदराम के 15 वर्षे पुत्र दीपक कुमार खेतों पर आम बीने गया हुआ था तबी अचानक बारिश होने लगी बारिश होने के कारण वा एक आम के बगीचे में रुक गया इसी दोरान वाकाशी बिजली की चपेट में आ गया जिसके चलते उसकी मृत्ती हो गए घटांगे बास से गाउं में मातन सा महौल है परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है उसरा हर से गौरफ शाकी की रिपोर्ट ऐसी ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें ये तेजस 24 न्यूस